सभी भाइयों को नमस्कार, सभी का स्वागत करते हैं जी yadav dairy farm पे। और आज आपको मिल्किंग दिखा रहे हैं जी अपनी जो साहिवाल की गाय है उसकी मिल्किंग की वीडियो लेके आए हैं। वीडियो को आगे बढ़ाएँ, डिटेल से जानकारी दें, वीडियो को लास्ट तक देखें। उससे पहले मैं कहूँगा ऐसे ही रेगुलर वीडियोस देखने के लिए अपने चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लें, साथ ही में बेल आइकन प्रेस करें ताकि जो भी नई वीडियो डाले उसका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। साथ में जो भाई फेसबुक पेज पे इस वीडियो को देख पा रहे हैं वो पेज को भी लाइक करें ताकि वहाँ भी वीडियोज़ आपको मिलती रहें। आज की वीडियो yadav dairy farm से अपनी साहीवाल गाय की मिल्किंग दिखा रहे हैं जी। छः दांत बछड़ी दूसरे ब्यात की। और अपना जो फार्म है गांव खेड़ा थरू, डिस्ट्रिक्ट झज्जर, हरियाणा से बिलोंग करते हैं जी। रेवाड़ी, नारनौल, रोहतक और भिवानी से लगभग 50 से 55 किलोमीटर की दूरी पे अपना फार्म है। और आज अपने फार्म से ही ये मिल्किंग दिखा रहे हैं। छः दांत बछड़ी है दूसरे ब्यात की, अभी मेले पे लग गई है जी आज। और आज जो भी दूध है वो आपको दिखा रहे हैं। साथ में आप बछड़ा देख पा रहे हैं जो मेल है वो देसी नस्ल का सीमन जिस भाई से ली है उन्होंने लगवाया था। और अभी इसकी जो पिछले ब्यात की बछड़ी है वो उनके पास है। तो हमने जहाँ से ख़रीदी थी लगभग 14-15 किलो दूध की गाय मान के ली थी, लेकिन गाय में अच्छा दूध है इसलिए आप पशुपालक भाइयों को दिखा रहे हैं। साथ में शांत स्वभाव की है जी, बिल्कुल ठंडी गाय। और गऊ माता है उसका सबसे मेन चीज़ स्वभाव मैटर करता है जी। जैसे शुरुआत में आई एक दो दिन दाना कम खाया था, लेकिन धीरे धीरे दाने पे सेट होती जा रही है तो काफ़ी अच्छी बन के आ रही है जी। और बात करें चुआई की तो बहुत ही शानदार। साथ में पशुपालक भाई गाय चाहे कहीं से भी खरीदे, ये चीज़ आप फोकस ज़रूर करें। गाय है वो न्याणे की हो, जो पिछले पैर पे आप देख पा रहे हैं न्याणा है वो लगा रखा है जी। गाय न्याणे की ही होनी चाहिए, क्योंकि जब अपनी गाय को न्याणा लगाते हैं तो आप मान के चलिए एक किस्म से गाय बिल्कुल वहीं की वहीं हैंड ब्रेक खींच दिए, इधर से उधर हिलने की भी कोशिश नहीं करती। तो न्याणा बहुत ही ज़रूरी है गौ माता के लिए, नहीं तो काफ़ी गाय ऐसी होती हैं बगैर न्याणे की जो लात मारने लग जाती हैं। तो कुछ ही देर में आपको जो मिल्किंग है वो आप पशुपालक भाइयों के सामने होगी। हमारा तो प्रयास बारंबार वीडियोज़ के ज़रिए आपको अच्छा पशुधन दिखाने का रहता है। तो जी साहीवाल नस्ल की ये गाय जो आपको दिखा रहे हैं, आज का दूध जो मेले पे गाय लगी है आज, तो आज का दूध दिखा रहे हैं। कुछ भाई बोलते हैं कि दस दिन की होगी, बारह दिन की होगी, तो अभी दूध नहीं बढ़ाएगी, ये सोच होती है। लेकिन मैं आपको बार बार जितने भी पशु पीछे दिखाए, अगर अपने पास रुका है तो पशुपालक भाइयों को लास्ट तक दिखाया है हमने। तो कोशिश रहती है कि दूध है वो जितना बताएँ उतना पशुधन निकाले। ये नहीं कि 25 देगी 20 देगी, कोशिश है वो चाहे 20 दे, चाहे ये गाय आज चाहे 18 दे, 16 दे, 15 दे, जो भी देगी ना वो आगे और आज आपके समक्ष ही रखेंगे जी। तो काफ़ी सॉफ्ट चुआई की है, शांत स्वभाव की है और गाय का किसी तरह का जो सेल परचेज का काम नहीं है। गाय में अच्छी क्वालिटी लगी, अच्छे थन लगे। बस एक गाय पिछले साल ली थी, एक गाय अब ले ली। दोनों पिछले साल वाली गाय अपने मित्र के पास है जी, अलवर ज़िले में गई थी, आज भी भाई ने रखी है मेरे हिसाब से। और अब की बार जो ये गाय है ये जी मैं कहूँगा दूध की काफ़ी अच्छी है। उस गाय ने लगभग 18-19 लीटर दूध दिखाया था अपने फार्म पे और अभी ये गाय आज देखो कितना दूध निकालती है, क्योंकि बस बैठे बैठे ही मन बन गया कि गाय की मिल्किंग है वो करवाते हैं। आज मेला दिखाया गाय ने, तो जैसे ही मेला स्टार्ट हुआ है तो आज की मिल्किंग भी दिखा रहे हैं। और जिस दिन बिल्कुल क्लियर मेले से छटने के दो चार दिन बाद एक बार फिर से मिल्किंग दिखाएंगे, क्योंकि जिस हिसाब से गाय अच्छी तरह दाने पे है, माहौल में सेट हो रही है, उसी हिसाब से दूध भी अच्छा निकाल रही है। और पशुपालक भाइयों को हम तो अपने फार्म से एक चीज़ बोलते हैं, जितना पशु का दूध आज आपको दिखा रहे हैं वो दूध कोई भी भाई किसी भी टाइम आके देख सकता है। ये नहीं कि इसमें दूध होगा उससे दो किलो तीन किलो ज़्यादा नहीं, जितना है उतना ही रेकमेंड करते हैं और दिखाने की भी क्षमता रखते हैं जी। बिल्कुल शांत भाव की आप देख पा रहे हैं, जहाँ पे गाय खड़ी है वहीं की वहीं खड़ी है। अभी नॉर्मल डाइट पे गाय चल रही है, थोड़ा चने की चूरी, बनोले की खड़ और गेहूं और बाजरे का जो दलिया है थोड़ा वो डाल रहे हैं थोड़ा थोड़ा, क्योंकि मेले से पहले गाय है दाने पे उतनी नहीं आई थी। और आज जो दूध की डिमांड है मार्केट की, उसके अनुसार मैं कहूँ भैंस काफ़ी पशुपालक नहीं ले पा रहे। जो डेयरी वाले भाई हैं वो गाय ले रहे हैं और पशुपालक भी जो गाय है देसी नस्लों में काउंट होती है, इसलिए गाय का दूध है वो लेना काफ़ी पसंद कर रहे हैं जी। साहीवाल का, हरियाणा नस्ल का जो दूध है उसकी काफ़ी ज़्यादा डिमांड है जी। तो लगभग मिल्किंग है वो कंप्लीट होने को है, कुछ ही देर में दूध आपको माप के दिखाया जाएगा। कोई भी भाई जो ख़रीदना चाहता है वो संपर्क कर सकता है जी। और अगली मिल्किंग आज जो दूध दिखाएंगे उससे दो लीटर ज़्यादा की मानिए जी, क्योंकि गाय पे काफ़ी विश्वास है। गाय धीरे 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 ऐसी बनती आ रही है नीचे से, शाम के टाइम बिल्कुल फंस जाती है।
और सबसे मेन चीज़ शुरुआत में भी और आज भी बोल रहे हैं, भैंस आप ऑनलाइन ख़रीदें, एक परसेंट में कोई दिक्कत नहीं मानता, एक किलो दूध कम दे देगी, लेकिन गाय आप कभी भी ऑनलाइन ना ख़रीदें। खुट्टे पे जाएं, अपनी संतुष्टि करें। अगर भैंस किसी कारणवश दो किलो दूध कम देगी, दस हज़ार घाटे से बिक जाएगी, लेकिन गाय जिसको लेने वाला कोई नहीं मिलेगा। ये कंडीशन है जी मार्केट की। गाय को गौशाला में छोड़ना पड़ेगा घर से पैसे लगा के, तो इसलिए गाय आप मेरे पास या कहीं भी ले, आप संतुष्टि करें जी। आपने कभी देखा है गाय की लाइव मिल्किंग चलाने वाले कितने पशुपालक हैं? बहुत कम मिल्किंग आएंगे आपको गाय की सोशल मीडिया पे, इसीलिए कम आती हैं कि गाय है वो उसका स्वभाव अग्रेसिव होता है और ऑनलाइन जो पशुपालक विश्वास करके पशु खरीदते हैं वो इस जगह मार में आ जाते हैं। तो अभी ये दूध आपको माप के दिखा दिया जाएगा और इसके अलावा लगभग एक लीटर से थोड़ा कम हो, एक लीटर दूध बछड़े को भी छोड़ा गया है जी, क्योंकि भैंस का बच्चा है ना, कम दूध में काम चल जाएगा, लेकिन गाय का जो बछड़ा है उसका काम है कम दूध में नहीं चलेगा, वो चाहे बछड़ी हो। तो ये देखिए आप, तीन लीटर दूध है वो माप के आपको दिखाया जा रहा है। बाकी कोई भी ख़रीदना चाहता है वो संतुष्टि कर सकता है। सभी भाई जो इस वीडियो में जुड़े हैं, आप लोग बताना कि आपको ये वीडियो कैसी लगी, क्योंकि हम प्रयास कर रहे हैं कि आपको बार बार अच्छा पशु दिखाएं। उस प्रयास में अगर कोई साथ देगा तो वो आप पशुपालक भाई हैं। मेरा संपर्क सूत्र आपको रेगुलर स्क्रीन पे चलता हुआ दिखाई पड़ रहा है। इसके अलावा दूध छोड़ दिया गया है, आप गाय में आज मतलब पंद्रह सोलह लीटर दूध खुला माने, सोलह लीटर दूध है, बछड़े को भी छोड़ा है। सभी भाई जुड़े, सभी का धन्यवाद जी, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार।